स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज के इस वीडियो में हम लोग जयशंकर प्रसाद की रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे। जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखे गए नाटक, निबंध, काव्य संग्रह, कहानी संग्रह, उपन्यास के बारे में आज पढ़ेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखे गए नाटकों के बारे में। इन्होंने काफ़ी सारे नाटक लिखे हैं जो काफ़ी प्रसिद्ध हैं और ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जयशंकर प्रसाद के द्वारा जो लिखे गए प्रसिद्ध नाटक हैं वो हैं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजातशत्रु और ध्रुव स्वामिनी। इसके अलावा इन्होंने राज्यश्री, सज्जन, विशाख और जन्मेजय का नागयज्ञ नामक प्रसिद्ध नाटक भी इन्होंने लिखे हैं। कामना, प्रायश्चित, एक गुट और करुणालय जैसे नाटक भी इन्होंने ही लिखे हैं। अब बात कर लेते हैं जयशंकर प्रसाद के उपन्यासों के बारे में। तो इन्होंने तीन उपन्यास लिखे हैं, कंकाल, तितली और इरावती। इनमें से इरावती अपूर्ण है, यानी कि पूरा नहीं है। आपसे पेपर में पूछ लिया जाता है कि जयशंकर प्रसाद का कौन सा उपन्यास है जो अपूर्ण है, तो आपको इरावती पे टिक लगाना है। जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखे गए निबंध का नाम काव्य कला और अन्य निबंध है। अब बात कर लेते हैं जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखे गए काव्य संग्रहों के बारे में। तो इनके द्वारा काफ़ी प्रसिद्ध काव्य संग्रह लिखे गए हैं, जिनके नाम हैं आंसू, झरना, लहर और चित्राधार। इसके अलावा प्रेम पथिक, कानन कुसुम, महाराणा का महत्व इन्हीं के द्वारा लिखे गए काव्य संग्रह हैं। कामायनी जो है वो इनके द्वारा लिखा गया महाकाव्य है। बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कामायनी महाकाव्य किसके द्वारा लिखा गया है, तो आपको टिक लगा देना है जयशंकर प्रसाद। ये भी पूछ लिया जाता है कि कामायनी क्या है, आपको ऑप्शन दिए रहते हैं काव्य है, कहानी है, महाकाव्य है या फिर इनमें से कोई नहीं, तो आपको महाकाव्य लगाना है क्योंकि कामायनी एक महाकाव्य है। अब हम लोग जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई कहानी संग्रहों के बारे में जानते हैं। आपसे पेपर में पूछ लिया जाता है कि जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई प्रथम कहानी कौन सी थी, तो जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई प्रथम कहानी थी ग्राम। अब कंफ्यूजन की क्या बात है, यही दूसरा प्रश्न आता है कि जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई प्रथम कहानी संग्रह कौन था, तो ये है छाया। यानी कि जो इनकी प्रथम कहानी है वो है ग्राम और जो प्रथम कहानी संग्रह है वो है छाया। अब जान लेते हैं कहानी और कहानी संग्रह में डिफरेंस क्या होता है।
तो कहानी एक पर्टिकुलर कहानी का नाम होता है, लेकिन कहानी संग्रह में कई सारी कहानियाँ होती हैं। यानी कि ग्राम एक पर्टिकुलर कहानी का नाम है, लेकिन छाया में कई सारी कहानियाँ होंगी। तो छाया में छह कहानियों का संग्रह है, तो इसे इसीलिए छाया जो है वो इनकी कहानी संग्रह है और जो ग्राम है वो एक कहानी है। अब आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि जयशंकर प्रसाद की जो प्रथम कहानी है वो ग्राम है और जो प्रथम कहानी संग्रह है वो छाया है। इसके अलावा इन्होंने प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल नामक कहानी संग्रह भी लिखे हैं। अगर इसके अलावा भी आपको जयशंकर प्रसाद की कोई रचना पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।